कि यह सर्दार्ज मारक विश्व भर के यात्रियों के लिए आकर्शन का केंद्र बनेगा भायों बैनों हम चाहते हैं पुरे विश्व का ये प्रवासन धाम बने और यहां आने वाला देखें कि भारत में ऐसे महापुरुष भी हुआ करते थे हमारी उचाई को देखें इस देश के उचाई को नाफें यह हम चाहते हैं और जब यह पूरा स्मारक बनेगा हम देश वाश्यों के लिए वो प्रेना का तिर्थ होगा और विश्व भर के लिए वो प्रवासन का धाम बन जाएगा हर एक को अपने अपने लिए जो चाहिए वो इस धरती से मिलेगा भायों बैनों यह स्मारत बनाने में पीछे भी भारत के भविश्य को हमने जोड़ा है खास करके हिंदुस्तान में आदिवाद्शों के कल्यान के लिए जो काम हुए हैं किसी भी सरकार ने क्यों न किये हो किसी कानून विशेश के कान क्योड़ा हुए हो किसी योजना के विशेश के अज्यूजा उन सब को यहां हम संग्रहीद करना चाहिए और हम हिंदुस्तान के मेरे आदिवासी भाईयों बहनों के जीवन में नया उमंग और उत्सा कैसे आएं वे संपन्न कैसे बने वो राश का काम भी आदिवासी कल्यार के रिसर्च का काम भी इसी समारक के तहट हो यह देश गावों का देश है कि संदार वलब भाई पटेल किसान कुत्र थे किसानों की कल्यार के लिए आने वाले दिनों में कौन से नविन मिध्यान की जरूत है कौन से नई टेक्नोलोजी की जरूत है हमारा गाव अधिनवक्ता के और कैसे बढ़े हमारा किसान आदुनिक्ता के मारकों कैसे आगे बढ़ाएं यह उसको शिक्षा दिक्षा जहां से मिले वैसा एक रिसर सेंटर हिंदुस्तान के किसानों के लिए इंदुस्तान के अग्रिवेल्चर के लिए गाउं गरीब किसान के लिए यह काम भी हम इसके साथ जोड़ना चाहते हैं आई साथ सर्दार बलब भाई पटेल का एक समारत इस थर्थी पर बनाने जा रहे हैं कि अग्र आपता हैं झाल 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 झाल